हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालवीय और आप देख रहे हैं MNS DIGITAL यूट्यूब चैनल। तो एक बार फिर से आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपने आयुष्मान कार्ड बनवाया है और आपका आयुष्मान कार्ड खो गया है, दोस्तों अगर आपने कहीं से आयुष्मान कार्ड बनवाया है, कोई बंदा आपके गांव में आया था, उसने आपके आयुष्मान कार्ड बनाए और उसने आपको जो है आयुष्मान कार्ड वितरित नहीं किए, मतलब अभी तक आपको आयुष्मान कार्ड नहीं मिला, तो आपको आयुष्मान कार्ड कहां से मिलेगा? अगर आपके पास आयुष्मान कार्ड का नंबर लिखा हुआ है या आयुष्मान कार्ड का कोई फोटोकॉपी है या, या जहां से आपने आयुष्मान कार्ड बनवाया वहां से आपको एक ब्लैक एंड व्हाइट पेपर पे आयुष्मान कार्ड को प्रिंट करके दे दिया गया है, तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों आप अपने आयुष्मान कार्ड को कहां से ले सकते हैं, मतलब आप अपना ओरिजिनल आयुष्मान कार्ड कहां से डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आपके पास में आयुष्मान कार्ड का कोई प्रूफ नहीं है तो वो प्रूफ आपको कहां से मिलेगा, सारा कुछ डिटेल में आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो यार वीडियो काफी ज्यादा नॉलेजेबल होने वाला है आप सभी के लिए, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर अभी तक आपने आयुष्मान कार्ड बनवा लिया है तो भी ये वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि दोस्तों अगर इन केस आपका आयुष्मान कार्ड कभी खो जाएगा तो मैं जो टेक्निक आप लोगों को बताने वाला हूं, यहां से आप अपना आयुष्मान कार्ड कभी भी और कैसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस कमाल की वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स फैमिली मेंबर्स के साथ में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि दोस्तों आयुष्मान कार्ड एक ऐसी चीज है जिससे कि आप जो है लाखों का इलाज करवा सकते हैं। किसी के भी घर कोई भी मेंबर अगर बीमार है या कोई परेशान है या कोई लंबी बीमारी से परेशान हो रहा है बहुत ज़्यादा, तो वो आयुष्मान कार्ड के अंतर्गत अपना इलाज करवा सकता है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, उन सभी लोगों को इसका बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आपके पास में आयुष्मान कार्ड का कोई प्रूफ नहीं है तो, तो दोस्तों अगर आपने आयुष्मान कार्ड बनवाया था कहीं से, या आपके गांव में कोई बंदा आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए आया था और उसने आपको जो है आयुष्मान कार्ड नहीं दिया, मतलब आपका आयुष्मान कार्ड बन चुका है लेकिन आपके पास में इसका कोई भी प्रूफ नहीं है कि आपका आयुष्मान कार्ड बना है या नहीं बना है। अगर आपने आयुष्मान कार्ड के लिए कभी कहीं पर रजिस्ट्रेशन कराया था और अगर आपको आयुष्मान कार्ड नहीं मिला है तो आपको क्या करना होगा? दोस्तों सिंपली मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आपको आयुष्मान कार्ड की इंफॉर्मेशन के लिए हर एक डिस्ट्रिक्ट में, हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल होता है और उस डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में एक आयुष्मान कक्ष होता है। उस आयुष्मान कक्ष में आयुष्मान मित्र काम करते हैं। तो दोस्तों उन आयुष्मान मित्रों के पास में सारी डिटेल होती है आयुष्मान से रिगार्डिंग, मतलब जिले में कितने आयुष्मान कार्ड बने हैं, कितने लोग आयुष्मान में पात्र हैं, कितने लोग आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं, उनकी सारी डिटेल होती है। तो दोस्तों आप जो है अपने डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के आयुष्मान केंद्र में जा सकते हैं और वहां पर जो आयुष्मान मित्र हैं आप उन्हें जो है समग्र आईडी और अपना आधार कार्ड दिखाकर वहां से अपना आयुष्मान नंबर प्राप्त कर सकते हैं। अब दोस्तों वहां से बहुत सी बार आपको आयुष्मान प्रिंट भी मिल जाएगा, लेकिन वो प्रिंट आपको ब्लैक एंड व्हाइट मिलेगा, ओरिजिनल प्रिंट वो भी नहीं देते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपके पास में कोई प्रूफ नहीं है तो आप वहां से ले सकते हैं। अभी किसी किसी C S C V L E से भी उनका गुडविल होता है तो उसके थ्रू भी वो आपको आयुष्मान नंबर दे सकते हैं।
अगर आपको वहां से नहीं मिलता है तो यहाँ नीचे मैं आपको आयुष्मान कार्ड का टोल फ्री नंबर दे रहा हूं, आप उस टोल फ्री नंबर पे कॉल करके भी आयुष्मान की इंक्वायरी कर सकते हैं। अब दोस्तों ये तो एक कंडीशन हो गई, आपने यहाँ से आयुष्मान नंबर ले लिया। अभी दोस्तों अगर आपके पास में आयुष्मान नंबर है, आपके पास में ओरिजिनल आयुष्मान कार्ड नहीं है या आपके पास में black and white Ayushman card है, तो उसको आप किस तरह से डाउनलोड करेंगे अपने मोबाइल से, चलिए पूरा प्रोसेस आप लोगों को बता देता हूं। तो दोस्तों उसके लिए आपको सिंपली आपके मोबाइल पर आ जाना है। मोबाइल पर आ जाने के बाद आपको ओपन कर लेना है प्ले स्टोर, ठीक है ना। प्ले स्टोर में यहाँ पर आप सर्च करेंगे डिजी लॉकर। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर डिजी लिखोगे तो यहाँ पर आपके सामने डिजी लॉकर का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे, ठीक है ना। तो आपके पास में यहाँ पर जो है डिजी लॉकर का एक एप्लीकेशन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो आपको यहाँ से डिजी लॉकर को इंस्टॉल करके रखना है। तो मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा है, इसलिए मैं यहाँ डायरेक्टली इसको ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको डिजी लॉकर का कुछ इस तरह का इंटरफेस पेज देखने के लिए मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको नीचे एक अकाउंट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो है साइन इन का बटन दिखाई देगा। अब दोस्तों डिजी लॉकर को आप किस तरह से साइन इन करेंगे, मतलब यहाँ पर जो है किस तरह से अकाउंट क्रिएट करेंगे, इसका एक वीडियो मैंने पहले ही बनाया है, वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देख के आप जो है डिजी लॉकर को इंस्टॉल कर सकते हैं और डिजी लॉकर पे अपना अकाउंट बना सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर मेरा अकाउंट पहले से है तो मैं डायरेक्टली इसको साइन इन पे क्लिक कर रहा हूँ। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आधार नंबर या आपका मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। नीचे आपको यहाँ पर सिक्स डिजिट आपका जो पिन कोड है उसको एंटर कर देना है एंड साइन इन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम यहाँ साइन इन वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे आ चुका है। ओटीपी हमको यहाँ पे फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको सिंपली सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका जो है डिजी लॉकर इस तरह से ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों जो है IT act 2000 के अंतर्गत जितने भी डिजी लॉकर के डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के बराबर होते हैं। ये यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आपको दिखाई देता है। मतलब यहाँ पर जितने भी डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करके रखते हैं वो सारे के सारे जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा वेरीफाई होते हैं, डिजी लॉकर के द्वारा वेरीफाई होते हैं और वो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के बराबर काम करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको आपका आयुष्मान कार्ड सर्च करना है तो आप क्या करेंगे, सिंपली यहाँ आपको एक ब्राउज वाला बटन दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है Pmjay, मतलब आप यहाँ पर लिखेंगे Pmjay। तो जैसे ही आप यहाँ पर Pmjay लिखते हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हो तो यहाँ पर जो है आपको नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का एक ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है ना। तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख रहे हो नेशनल हेल्थ आईडी और यहाँ पर आपको प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो आपको ये आयुष्मान भारत वाला जो आपको दिख रहा है ना सेकंड वाला, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको आपका नाम दिखाई देगा जो कि आपके आधार कार्ड में लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको आपका डेट ऑफ बर्थ दिखाई देगा। मैंने इसको सिक्योरिटी रीजन के कारण थोड़ा सा ब्लर किया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपके पास में जो Pmjay card का नंबर है, ठीक है ना, वो नंबर आपको इंटर कर देना है। जो भी आपके पेपर पे लिखा हुआ है या आपको जो ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट मिला है वो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो चलिए मैं टाइप कर लेता हूँ।
यहाँ पर नंबर टाइप कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है आपका स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। आपका जो भी स्टेट है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे कि मैं मध्य प्रदेश से हूँ तो मैं यहाँ पे मध्य प्रदेश सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको सिंपली नीचे गेट डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है ना। तो जैसे ही आप गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर इस तरह का प्रोसेसिंग आपको देखने के लिए मिलेगा। और आप देख रहे हो यहाँ पर आपका जो है डॉक्यूमेंट ऐड हो चुका है, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने पहले से ही बहुत सारे डॉक्यूमेंट ऐड करके रखे हैं, उसी में हम सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, मतलब आयुष्मान भारत का यहाँ पर आ चुका है। मैं इसको ओपन कर लेता हूं। तो जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं दोस्तों तो आप देख रहे हो यहाँ पर हमारा जो आयुष्मान कार्ड है ये आ चुका है, ठीक है ना। मैं इसका बैक साइड आपको क्लियर बता देता हूं। ये हमारा आयुष्मान कार्ड यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। अब आप जो है इसको कहीं से भी प्रिंट करा सकते हैं, या आप जो है यहीं पर आपको जो डाउनलोड वाला बटन दिखाई दे रहा है यहीं से इसको डाउनलोड करके अपने मोबाइल में रख सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से जो है आप अपने आयुष्मान कार्ड को दोबारा से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपने आयुष्मान कार्ड बनवा लिया है तो आप यहां पर अपने आयुष्मान कार्ड को सेव करके रख सकते हैं, ताकि जब भी आपको कभी भी कहीं भी आयुष्मान कार्ड की जरूरत पड़े तो आप यहां से इसका ईजिली प्रिंट निकलवा सकते हैं। सो I hope दोस्तों आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रही होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलते रहता है। तो मैं मिलता हूं आपसे किसी नई वीडियो में किसी नई नॉलेजेबल इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।